नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
कि हमने ना सुधरने का ठेका ले लिया, हमने फैसला कर लिया है कि हम कभी भी नहीं सुधरेंगे।
हमें ये कहा जा रहा है कि अगले 12 घंटे तक बिजली नहीं आएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। अगले 48 घंटे तक बिजली के ना आने का इम्कान है।
आ जाएगी, आ जाएगी, घबराओ नहीं। कभी कभी रूठ जाती है, आ जाएगी बिजली, परेशान मत हो। अभी तुम्हारी प्रैक्टिस करा रहे हैं, थोड़ी देर के लिए बंद किए, आगे तो फिर हो सकता है कि आई ही ना, ठीक है? क्योंकि भाई गले में पैसा तो मुक गया है, पैसे अपन के पास हैं कोई नहीं। अब ये ब्लेम करते हैं एक शख्स को। मैं आपको क्लियर कट बता
आज जब लोग सुबह सो के उठे तो उन्हें बिजली के एक तवील ब्रेकडाउन का सामना करना पड़ा। ऐसा लगा जिंदगी ठप सी होकर रह गई और अचानक पूरे मुल्क में बिजली चली गई। और
दूं, नाजरीन, नाजरीन, आपके पास अफलातून या सुकरात भी आ जाए तो आपकी मईशत का हमेशा बेड़ा गर्क ही रहेगा। उसकी वजह यह है कि देखो, मेरे जैसे लोग जो सच बोलते रहे हैं और काफ़ी अरसे से एक ही बात कर रहे हैं कि अशखास से इसका ताल्लुक ही नहीं है, लोगों से ताल्लुक ही नहीं है, आपके पास टके के वसाइल नहीं है। You do not have resources. The US Department of Energy's website can be visited. अगर आप मेरी बात मानने को तैयार नहीं, अगर आपको यूएस डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी के स्टैट्स एक्सेप्टेबल नहीं है, आप यूनाइटेड नेशंस की वेबसाइट पर चले जाओ, वर्ल्ड की जितनी मारूफ वेबसाइट्स हैं उन पे चले जाओ, आपके पास ना तेल है भैया ना गैस है। अब पूरा दिन आप नाचते रहो भले अंजुमन की तरह, जैसे फिल्मों में नाचती थी वो, आप शोर मचाते रहो हमारे पास वसाइल ही वसाइल, हमारे पास कोई वसाइल नहीं है, फुल स्टॉप है ही नहीं। अब दूसरी चीज, अच्छा ये बात पे लोग मुझे गालियां देते रहे, बिल्कुल जैसे मैंने बोला कि सीपैक पाकिस्तान का भट्टा बिठा देगा, सीपैक की वजह से पाकिस्तान तबाही के दहाने तक पहुंच जाएगा। लोगों ने कहा अबे ये तो गद्दारी की बातें कर रहा है। आज वो बेचारे ख्वार घूम रहे हैं। सीपैक में क्या मिला आपको? अच्छा मुझे ये बता दो, सीपैक जाता कहां है? ग्वादर से मैं शुरू हुआ, आपने बोला अब ये चाइना में जाएगा, है ना? आपसे मैं ये पूछना चाहता हूं चाइना में ये कहां जा रहा है? तो पता ये लगा कि चाइना में ये कस्बे में जा रहा है, जैसे हमारे यहाँ है ना मंडी बहाउद्दीन ऐसा एक शहर है वहां पे, उसका नाम है उरुमची। किसी जमाने में, मुगलों के जमाने में वो बड़ा अहम शहर था। वो सिंकियांग सूबे में है जो कभी चाइना का पहले हिस्सा ही नहीं होता था। ये सब बाद में बने हैं चाइना के हिस्से ना, इनर मंगोलिया, तिब्बत, ये सिंकियांग। मेरी बात नहीं मानो, मैं तो झूठा हूं यार। पाकिस्तान में दो ही तो बुरे लोग हैं, एक मैं, एक माविशियात। मेरी बात पे आओ ही नहीं, इंटरनेट पे सर्च करो, आप किताबें पढ़ो, इंटरनेट पे भरोसा नहीं, आपको पता लग जाएगा ये सिंकियांग, ये सब, ये है रेगिस्तान।
हम कभी भी ठीक नहीं होंगे और कभी भी हम अपने आप को ठीक करने की कोशिश नहीं करेंगे। ये किस खबर की बिना पर मैं ये सब कुछ कर रही हूँ, उस खबर ख़बरों पे भी हम आते हैं, आपको ख़बरें भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन मैं देख रही थी कि एक पोस्ट शेयर हुई व्हाट्सएप पर, किसी ने लिखा कि इंडिया चाइना का मुतबादिल बनने जा रहा है और पाकिस्तान Afghanistan का मुतबादिल बनने जा रहा है। तो सब ने उसको धड़ाधड़ बहुत ज़्यादा शेयर करवाया। तो सब जब धड़ाधड़ शेयर करवाए ना किसी चीज़ को, तो उससे मतलब ही निकलता है कि सभी की सोच ही है कि सबको ऐसे ही लग रहा है कि भाई ये तो ऐसे ही लग रहा है। जिस तरक्की में हमारा humsaya है वो तो अब चाइना की जगह लेने लगा है, और जो पाकिस्तान में जो सिचुएशन है इकॉनमी की और इसके अलावा जहालत की भी, तो उससे तो ये लग रहा है कि Afghanistan जो है वो बनने जा रहे हैं। बल्कि Afghanistan के रिज़र्व, फॉरेन रिजर्व्स हमसे ज़्यादा हैं। और वहाँ पर अब क्या हो रहा है कि वहाँ पर लोगों को ग्राउंड्स में जिस तरह पहले हुआ करता था ना, जब पहले तालिबान थे और जब स्वात में तालिबान आए थे, तो लोगों को वो सज़ाएँ देते थे कोड़े मारने की। तो वो ग्राउंड्स में लोगों को इकट्ठा कर करके कोड़े मारे जा रहे हैं, हाथ काटे जा रहे हैं, गर्दनें उड़ाई जा रही हैं, और बाकी पूरा शहर जो है वो जाता है और देखता है। तो वही सिचुएशन इस वक्त हमें Afghanistan में नज़र आ रही है। अब ये जो पाकिस्तान की मैंने बात की, तो कोड़े तो नहीं मारे जा रहे और सरेआम ग्राउंड्स में इकट्ठा करके सज़ाएँ भी अभी नहीं दी जा रही, लेकिन जो हालात है ना वो उसी तरफ जा रहे हैं। हमारा इस वक्त सबसे बड़ा मसला क्या है, इशू क्या है, वो ये है इकॉनमी। भाई किसी तरीके से हम डिफ़ॉल्ट होने से बचें, हम दिवालिया होने से बच जाएं, जो कि पूरी कोशिशें की जा रही हैं, और हम इससे निकल के जो है हम फिर ऐसे पैरामीटर्स इख्तियार करें कि हम पे कभी ये वक्त ना आए, हम मुल्क को जो है बचा लें बस। इस वक्त सबसे बड़ी तो यही है ना हमारा इशू, तो इसी के ऊपर काम होना चाहिए। लेकिन पार्लियामेंटेरियंस क्या कर रहे हैं बैठ के, यानी नेशनल असम्बली में अब कवानीन ये पास कर रहे हैं कि पहले सिर्फ तीन साल सज़ा होती थी कि अगर किसी ने गलती से या कोई इस तरह की कहीं पर लिखा हुआ, कहीं पर ऐसा कुछ मिल गया कि किसी ने जो सहाबा कराम है यानी रिलीजियस पर्सनालिटीज़ जो हैं आपकी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, उनके ख़िलाफ़ अगर किसी ने कोई बात की है या कहीं पर कुछ लिखा हुआ मिल गया है तो उसके ऊपर अब दस साल सज़ा होगी। ये बिल नया आया है नेशनल असम्बली में कि कम अज़ कम दस साल सज़ा और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र कैद हो सकती है कोई भी जो ऐसी बात मिली।
यानी हमारा इस वक्त मसाइल ये हैं, हमारा मसला ये है। और आप ये सोचें, हंसी इस चीज़ की आती है कि जिस कंट्री में 98 परसेंट मुसलमान हों तो तब भी आपके जहनों में ये खन्नास भरा हुआ है कि वो क्यों ऐसा करेंगे कि आप ऐसे बिल ला रहे हैं। ये तो वहाँ पर होता है कि जहाँ पर आपकी हाफ हाफ पॉपुलेशन है, यानी आप कहें कि देखो वो हमारे साथ ऐसा कर रहे हैं और ये क्योंकि दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले, यानी तो माइनॉरिटीज़ कहती हैं ना कि देखो हमारे जो ये मंदिर तोड़ दी, ये कर दिया, वो कर दिया, वगैरह वगैरह इस तरह की चीज़ें। लेकिन हम क्या कर रहे हैं कि अट्ठानवे फ़ीसद आबादी जहाँ की, जिस मुल्क की मुसलमान है, वो ये वाला बिल ला रही है। हम कितने इनसिक्योर हैं, ये क्या है? यानी हम इतने, हमें इतना डर क्यों है? हमें अपने आप से डर है क्योंकि ऐसा तो फिर आप ये जो कर रहे हैं, हमें अपने आप पर यकीन ही नहीं है कि हमारा ईमान इतना कमज़ोर है कि हम सोच रहे हैं कि हमारी 98 परसेंट पॉपुलेशन जो है वो इस तरह का काम करेगी कि वो तो अपने ऐसे जो फिगर्स हैं उनके ख़िलाफ़ ये काम होगा, तो इसके ऊपर 10 साल की कैद लगा दो।
अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कोई अच्छी खबर नहीं है मेरे पास आपको देने के लिए। <clears throat> टेलीविज़न पे मुसलसल ट्रांसमिशन चल रही हैं, मुसलसल टेलीविज़न पे बताने की कोशिश की जा रही है, अगर लाइट होगी तो आप लोग टेलीविज़न ऑन करेंगे ना, तो आप में से अक्सर लोग अपने फ़ोन पर देख रहे होंगे कि कोई शायद इस बारे में हमें बता दे कि एग्जैक्टली होने क्या जा रहा है या हो क्या रहा है। तो नाज़रीन, मैं आपको ये बता दूँ कि इसका जो मसला है ये प्योरली मसला है, एक टेक्निकल फ़ॉल्ट है जो कि बहुत पूरे पाकिस्तान में बिजली की जो रेस्टोरेशन है, यानी जो ये पूरा पावर आउटेज हुआ है इस वक्त, इसको मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान में बहाल करने में दो दिन लग सकते हैं। यानी अगले दो दिन तक आपकी मुझे नहीं पता कि क्या होगा। मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अपने मोबाइल फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उसके बाद मैं मोबाइल फ़ोन की चार्जिंग बंद हो जाएगी, यूपीएस ऑलरेडी बंद हो चुका हुआ है, मेरे घर का तो हो चुका हुआ है, आप में से अक्सर लोगों के घरों का यूपीएस बंद हो चुका होगा। सुबह साढ़े सात बजे लाइट गई थी और अभी तक कोई इम्कान नहीं है। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि कारोबारी ज़िंदगी कैसे चलेगा और बाकी मामलात कैसे चलेंगे। मार्केट्स बंद हो रही हैं, दुकानें बंद हो रही हैं, अभी थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा तो सब कुछ ही बंद हो जाएगा। तो इतने नालायक लोग मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखे जितने नालायक लोग ये अब हमारे पे मुसल्लत कर दिए गए हैं। बाय द वे, ये हुआ क्यों है ये मैं आपको बताता हूँ। <clears throat> नाज़रीन, वजह ये बनी है, मुस्लिम लीग नून के दौर में आपको याद होगा कि पै दर पै पावर प्लांट्स लगाए गए थे। जरदारी दौर में, इससे पहले पीपल्स पार्टी का जो दौर था, बहुत लोड शेडिंग हुआ करती थी। फिर 2013 में नून लीग की गवर्नमेंट आती है और ये कहते हैं जनाब हम अंधेरे मिटाने आए हैं। इन्होंने अंधेरे मिटाए भी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इन्होंने धड़ाधड़ पावर प्लांट्स लगाए। नाज़रीन, अब देखिए हो ये रहा है कि पावर प्लांट बिजली तो बना देगा। अच्छा, एक पहली बात तो ये बड़े महंगे पावर प्लांट्स इन्होंने लगाए।
मान लिया जी, बिजली वो बना देगा, बिजली बन भी गई। वो बिजली पावर प्लांट से आपके घरों तक या दफातर तक या फैक्ट्रियों तक किसने पहुंचानी है? वो पहुंचानी है ट्रांसमिशन लाइन ने। यानी वो जो तारें आप देख रहे होते हैं ना, ये ट्रांसफार्मर, ये तारें, ये आप तक बिजली पहुंचाते हैं ना, आपके मेन ग्रिड स्टेशन से यहाँ तक। पावर प्लांट से ग्रिड स्टेशन में गई बिजली, ग्रिड स्टेशन से तारों के ज़रिए आप तक पहुंची यहाँ पे। ये सारा कुछ जो होना था, ये होना था उन ट्रांसमिशन लाइंस की वजह से। इन्होंने पावर प्लांट बढ़ा दिए, ट्रांसमिशन लाइंस अपग्रेड नहीं की। अब जो आपके यहाँ ट्रांसमिशन लाइंस है नाजरीन, ये बरसों पुरानी है। मतलब मैं इसको अगर कह लूँ कि साठ सत्तर साल पुरानी है तो गलत नहीं होगा।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, इस वक्त पाकिस्तान में बहुत बड़ा ब्रेकडाउन हो चुका है। पूरे पाकिस्तान की बिजली गुल हो गई है। पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों से बिजली गायब है, जिससे पाकिस्तान में कारोबार बिल्कुल ठप हो चुका है। अब पाकिस्तानियों का हाल बेहाल हो चुका है, क्योंकि पाकिस्तान में अब एक तो इकोनॉमिक क्राइसिस अपने उरूज पर है तो दूसरा लोगों का कारोबार और ठप हो गया, जिससे पाकिस्तान पर और ज़्यादा संकट गहराता चला जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के हालात लगातार बिगड़ रहे हैं। पाकिस्तान को किधर से भी किरण की उम्मीद नहीं दिख रही, किधर से भी पाकिस्तान को सहारा मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। पाकिस्तान के हालात काफ़ी तेज़ी से बिगड़ रहे हैं। अब पाकिस्तानी की मीडिया का कहना है, जल्दी से सुधर जाओ, नहीं तो Afghanistan जैसे हालात होंगे, क्योंकि पाकिस्तान चीन पाक दोस्ती के चक्कर में बर्बाद हो गया। चाइना भी पाकिस्तान को तन्हा छोड़कर भाग गया है। सी पैक के चक्कर में पाकिस्तानियों ने इतना बिगुल बजाया था कि सी पैक से पाकिस्तान की ज़िंदगी संवर जाएगी और पाकिस्तान स्वर्ग बन जाएगा, लेकिन पाकिस्तान का आज ये हाल हो गया कि चीन पाक दोस्ती में तबाह हो गया पाकिस्तान। और पाकिस्तान में अधिकतर चाइना के प्लांट हैं जो कि पाकिस्तान के लिए धोखा देगा। अब पाकिस्तान के हालात दिन ब दिन तेज़ी से बिगड़ रहे हैं, जिससे pakistani media भी परेशान है और भारत से मदद की उम्मीद लगाए बैठा है, लेकिन पाकिस्तानी हुक्मरान इसके लिए तैयार नहीं है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।